का जहां से बहुत लोग पढ़ना चालू करते हैं। इस पेज पे कुछ नहीं है। जब अगर आप रिवीजन कर रहे हो, आपने पहले पढ़ा हुआ है तो इस पेज को मत पढ़िए। अगर आप फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हो तो एक बार पढ़ लीजिए, उससे फ्लो अच्छा बन जाता है, ठीक है। तो इस पेज पे इतना कुछ है नहीं, ठीक है, जो याद रखने लायक है। लिविंग इसमें आपको कैरेक्टरिस्टिक्स याद रखने, growth, reproduction, ability to sense environment and mount suitable response, ठीक है। इसमें यूनिक कुछ फीचर्स भी, यूनिक फीचर्स, ठीक है। फिर उसमें कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स भी है, मेटाबॉलिज्म है, सेल्फ रेप्लिकेट, सेल्फ ऑर्गेनाइज है, इंटरैक्ट है, इमरजेंस है, ठीक है। ये सारी चीजें हम ऐड कर सकते हैं। अब पहले आते हैं ग्रोथ पे। पहले समझ के लो डिफाइनिंग क्या है, यहाँ से क्वेश्चन बनेगा, और फंडामेंटल क्या है। क्वेश्चन बनने की पॉसिबिलिटी 2021 में इससे बहुत ज्यादा है डिफाइनिंग और फंडामेंटल पे। जो प्रॉपर्टीज सिर्फ लिविंग ऑर्गेनिजम्स में है, सिर्फ लिविंग में है जो प्रॉपर्टीज, और नॉन लिविंग में एब्सेंट है, मतलब हमको नॉन लिविंग से लिविंग में डिफरेंशिएट करने में हेल्प कर रही है, नॉन लिविंग में एब्सेंट है और सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स में प्रेजेंट है। क्या मैंने बोला? सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स में प्रेजेंट होना चाहिए और नॉन लिविंग के पास नहीं होना चाहिए, तो उसको कहेंगे हम डिफाइनिंग फीचर, ठीक है। और फंडामेंटल क्या है? फंडामेंटल मतलब कुछ लिविंग ऑर्गेनिजम्स के पास हो, कुछ के पास ना हो, तो इसे हम कहते हैं फंडामेंटल। या फिर नॉन लिविंग के पास भी कुछ वैसे कैरेक्टरिस्टिक्स हो, तो ये होते हैं फंडामेंटल कैरेक्टरिस्टिक। इसमें कुछ एक्सेप्शन आते हैं, शॉर्ट लिखा जाए तो डिफाइनिंग मतलब जिसमें कोई एक्सेप्शन नहीं है, फंडामेंटल मतलब जिसमें एक्सेप्शन है। तो पहली फंडामेंटल प्रॉपर्टी हमारे पास है ग्रोथ। ग्रोथ क्या है? सब ऑर्गेनिजम्स ग्रो करते हैं। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है 2021 के लिए, सबसे important question. Increase in mass and increase in number of cells are twin characteristics of growth. जब मास बढ़ता है, जब नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स बढ़ते हैं, तो हम उसे ग्रोथ कहते हैं। ये ट्विन कैरेक्टरिस्टिक्स, ट्विन मतलब दो कैरेक्टरिस्टिक्स, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्वेश्चन में आएगा 2021 के लिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट निकल के आ रहा है। उसके बाद हमें पता होना चाहिए जो हमारा प्लांट्स है, प्लांट्स के पास अनलिमिटेड ग्रोथ है। प्लांट्स के पास क्या है? कंटिन्यूस है थ्रू आउट द लाइफ, क्योंकि उनके पास मेरिस्टम्स है, आगे हम पढ़ेंगे, तो उनके पास अनलिमिटेड ग्रोथ है। वेयर एनिमल्स के पास, एनिमल जो जैसे हम लोग है, हम लोग के एनिमल्स ही है, तो हमारे पास एक सर्टन एज तक ग्रोथ होती है, जिसे हम कहते हैं लिमिटेड ग्रोथ। तो प्लांट्स के पास क्या रहता है? अनलिमिटेड, हमारे पास है लिमिटेड ग्रोथ, ठीक है। याद रखना, हमारे पास जो सेल्स डिवाइड करते हैं रिप्लेस सेल्स लॉस करने के लिए, ठीक है, ये सारी चीजें। मेजोरिटी ऑफ हायर प्लांट्स है एनिमल, जो हायर प्लांट्स है एनिमल्स है उनमें जो है, उनमें आपको पता होगा कि म्यूचुअली एक्सक्लूसिव, एक्सक्लूसिव मतलब क्या? अलग अलग, अलग अलग, एक्सक्लूड करना मतलब क्या? अलग अलग करना, इंक्लूड मतलब एक ही करना। जो हायर एनिमल्स एंड प्लांट्स है उन मतलब जो मल्टी सेलुलर एनिमल्स है, जो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स है, मल्टी सेलुलर, याद रखना, मल्टी सेलुलर जो है उनमें growth and reproduction mutually exclusive है, मतलब सिनोनिमस नहीं है, सेम नहीं है। म्यूचुअली एक्सक्लूसिव मतलब ग्रोथ और रिप्रोडक्शन एक नहीं है। फॉर एग्जांपल अगर कोई सेल जो है डिवाइड करता है, सिंगल सेल है, यूनिसेलुलर में इंक्लूसिव होता है, यूनिसेलुलर में इंक्लूसिव होगा, क्योंकि जब एक सेल डिवाइड करेगा वो ग्रोथ भी कर रहा है, क्योंकि नंबर ऑफ सेल्स बढ़ना मतलब ग्रोथ होता है, और वो रिप्रोड्यूस भी कर रहा है क्योंकि वो एक से दो बन रहा है। जब एक ऑर्गेनिज्म, एक ऑर्गेनिज्म एक से दो बन रहा है तो उसे कहेंगे रिप्रोडक्शन, और जब एक सेल जो है एक से दो बन रहा है उसे कहेंगे ग्रोथ। लेकिन इनमें दोनों सेम ही है क्योंकि इनके एक ही सेल है, यूनिसेलुलर ये, तो जब वो रिप्रोड्यूस भी करेंगे तो एक ही सेल डिवाइड होगा, और जब खुद भी डिवाइड होंगे तब एक ही सेल डिवाइड होगा, तो उनमें दोनों म्यूचुअली इंक्लूसिव होंगे। लेकिन हायर एनिमल्स एंड प्लांट्स में वो म्यूचुअली एक्सक्लूसिव होंगे क्योंकि पता ही होगा आपको, क्योंकि बहुत सारे सेल्स है अलग अलग टाइम पे डिवाइड करेंगे और रिप्रोडक्शन के अलग अलग मेथड्स होते हैं। फिर ग्रोथ क्या है फंडामेंटल, क्यों? क्योंकि नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट्स ग्रो करते हैं। आप कैसे ग्रो करते हैं? आपके पास माउंटेन है, माउंटेन के ऊपर अगर स्नो गिर गया तो वो ग्रो करेगा, तो उसको हम ग्रोथ कह सकते हैं, ठीक है। तो ग्रोथ को हम प्रॉपरली डिफाइन कैसे कर सकते हैं? इंट्रिंसिक, जो लिविंग ऑर्गेनिज्म से ग्रोथ होगा वो इंट्रिंसिक होगा, जो from inside, growth is from inside. Living में जो ग्रोथ होगा वो इनसाइड होगा और जो नॉन लिविंग में होगा वो आउटसाइड होगा। लिविंग ऑर्गेनिज्म में ग्रोथ जो होगा वो रिवर्सिबल नहीं होगा, इरिवर्सिबल होगा, ठीक है। मतलब रिवर्स नहीं हो सकते। अगर हम एक बार बड़े हो गए तो बड़े ही रहेंगे, छोटे वापस से नहीं हो सकते, रिवर्सिबल ग्रोथ नहीं होती है। और लेकिन नॉन लिविंग में क्या होता है, अगर ये स्नो है, अगर ये स्नो खत्म हो गई तो ये ग्रोथ जो है, ये ग्रोथ क्या हो जाएगी, रिवर्सिबल हो जाएगी। इंपॉर्टेंट पॉइंट। तो इसके वजह से जो है इनको हम कहते हैं डेड ऑर्गेनिज्म भी ग्रो नहीं करता है, ठीक है। एक डेड ऑर्गेनिज्म कोई मर गया तो ग्रो कैसे करेगा, उनका सेल डिवाइड ही नहीं करेंगे, तो ग्रोथ क्या हो गया, ग्रोथ हो गया फंडामेंटल कैरेक्टरिस्टिक, ठीक है। रिप्रोडक्शन क्या हो गया, रिप्रोडक्शन फंडामेंटल कैरेक्टरिस्टिक है, ठीक है। क्यों? क्योंकि रिप्रोडक्शन सब लोग करते हैं, मोस्ट ऑफ मोस्ट ऑफ द जो है छोटे ऑर्गेनिज्म से जो नीचे की तरफ आते हैं वो क्या करते हैं, वो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं करते, वो असेक्सुअल करते हैं, ठीक है। लेकिन जो हायर एनिमल्स और प्लांट्स है, हायर एनिमल्स और प्लांट्स है, वो क्या करते हैं, वो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन शो करते हैं। फंगाई क्या करता है, फंगाई जो है मिलियंस ऑफ स्पोर बना देगा, असेक्सुअल स्पोर्स, जो हम आगे देखेंगे, आपको मैं बताऊंगा अभी कैसे याद करना है, क्या याद करना है फंगाई को पूरा, बहुत लोगों का प्रॉब्लम भी होता है। उसके प्लेनेरिया याद रखना है, ये क्वेश्चन 2021 का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें से इनमें से कौन ऐसा होगा, ऑप्शन में क्वेश्चन रहेगा which of following show true regeneration, मतलब क्या, एक बॉडी जो है, बॉडी जो होती है प्लेनेरिया की, वो डिवाइड होगी अलग अलग पार्ट्स में और हर पार्ट जो है, हर पार्ट नया ऑर्गेनिज्म बनाएगा, ठीक है। तो उसे कहेंगे ट्रू रीजनरेशन। रीजनरेट करना मतलब नया बनाना, ठीक है। अब important point, fungi filamentous algae protonema of mosses, ठीक है, एफ एफ पी, ऐसे याद कर लो, fungi filamentous algae and protonema of mosses, sorry, ठीक है। मॉसेस क्या होता है आगे पढ़ेंगे, सारी चीजें आगे पढ़ेंगे, याद कर लो एफ एफ पी। ये जो क्या होता है, ये क्या करते हैं, ये मल्टीप्लाई करते हैं fragmentation, F F F P. ये तीनों किससे मल्टीप्लाई करते हैं, ये तीनों जो है फ्रैगमेंटेशन से मल्टीप्लाई करेंगे, फ्रैगमेंटेशन ये लोग करेंगे, याद कर लो, फ्रैगमेंटेशन से ही मल्टीप्लाई करेंगे। उसके बाद बैक्टीरिया, ये सब आपके पास है यूनिसेलुलर की, मैं बताया था आपको सिनोनिमस विद ग्रोथ है। क्यों सिनोनिमस विद ग्रोथ है? क्योंकि उनमें ग्रोथ और रिप्रोडक्शन कोई अलग अलग टर्म है ही नहीं। Increase in number of cell हो रहा है तो मतलब रिप्रोडक्शन भी हो रहा है, ठीक है। ऐसे कुछ ऑर्गेनिजम्स भी है तो फंडामेंटल क्यों है, डिफाइनिंग क्यों नहीं? क्योंकि कुछ ऐसे ऑर्गेनिजम्स भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स है जो रिप्रोड्यूस नहीं करते। फॉर एग्जाम्पल म्यूल्स, म्यूल्स क्या होते हैं, जब हम डोंकी और हॉर्स को क्रॉस करते हैं, आगे पढ़ेंगे हम इंटरस्पेसिफिक हाइब्रिडेशन में, तो उन्हें हम म्यूल्स कहेंगे। स्टेराइल वर्कर बीज जो होते हैं, हनी बीज का एक टाइप होता है, आपको आगे बताऊंगा मैं। और इनफर्टाइल ह्यूमन कपल्स, आपने देखा होगा कुछ ह्यूमन कपल होते हैं जिनको two years of unprotected sex, ये टर्म दिया हुआ है हमारे समरी में, ठीक है, रिप्रोडक्टिव हेल्थ के समरी में। जब two years of unprotected sex मतलब विदाउट प्रोटेक्शन अगर टू इयर्स का सेक्स किया है कपल ने, तो अगर फिर भी उनको जो है उनको किड्स नहीं हो रहे, वो कंसीव नहीं कर पा रहे, तो उसे हम कहेंगे इनफर्टिलिटी। उसके बहुत सारे टेक्निक्स होते हैं, आर्टिफिशियल टेक्निक्स होते हैं, आगे हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये हो गया इंपॉर्टेंट पॉइंट। इसके बाद another link, another characteristic metabolism. Metabolism क्या है?
जो केमिकल्स का रिएक्शन हो रहा है हमारे बॉडी में उसे कहेंगे sum total of all chemical reaction. सारे केमिकल रिएक्शन का जो सम टोटल है बॉडी में उसे कहेंगे मेटाबॉलिज्म, ठीक है। ये डेफिनेशन पूछने की पॉसिबिलिटी बहुत ज्यादा है, डेफिनेशन पूछने की पॉसिबिलिटी बहुत ज्यादा है, ये याद कर लेना। उसके बाद केमिकल्स स्मॉल एंड बिग, जो बॉडी में केमिकल्स होते हैं जो हम सबस्ट्रेट कहते हैं, सबस्ट्रेट वो कंटिन्यूसली चेंज हो रहे होते हैं प्रोडक्ट में इन प्रेजेंस ऑफ एंजाइम, ठीक है। सम अदर बायोमोलिक्यूल्स इंपॉर्टेंट है, याद रखना, ठीक है। तो ये कैसा हो गया, ये डिफाइनिंग प्रॉपर्टी हो गई। ये कैसे हो गई, डिफाइनिंग प्रॉपर्टी हो गई, याद रखना, क्योंकि मेटाबॉलिज्म जो है नॉन लिविंग में नहीं होता। आपने कभी देखा है कि पहाड़ में कोई अंदर केमिकल रिएक्शन हो रहे हो जो लिविंग रिएक्शन हो? नहीं, ऐसा नहीं होता। तो ये आप याद कर सकते हो कि डिफाइनिंग फीचर है, इंपॉर्टेंट है। डिफाइनिंग फीचर इससे क्वेश्चन बनेगा, ठीक है, इसको आप याद कर सकते हो। उसके लेकिन इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, जो मेटाबॉलिज्म है वह मेटाबॉलिज्म में डिफाइनिंग फीचर याद रखना, दिया हुआ है बाद में बोलना नहीं। Defining feature of all living organisms without exception, क्योंकि एक्सेप्शन नहीं इसलिए डिफाइनिंग फीचर है, याद रखो। आइसोलेटेड मेटाबॉलिक रिएक्शंस, जो मेटाबॉलिक रिएक्शंस आइसोलेटेड होते हैं इन विट्रो, इन विट्रो मतलब बॉडी के बाहर, याद रखो, इन विट्रो मतलब बॉडी के आउटसाइड ऑफ द बॉडी, ठीक है। वो जो होते हैं वो लिविंग रिएक्शंस होते हैं लेकिन लिविंग थिंग नहीं होते, मतलब हम किसी, हम लिविंग थिंग है, ठीक है, तो वो लिविंग थिंग नहीं होते लेकिन रिएक्शंस लिविंग होते हैं, ठीक है, याद रखना ये पॉइंट, ये आने की पॉसिबिलिटी बहुत ज्यादा है। और जो सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन होता है बॉडी का, वो भी क्या है हमारा, वो भी डिफाइनिंग फीचर है। सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन मतलब क्या, हमारी बॉडी सेल से बनी हुई है, तो इसे हम कहते हैं उसे सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन, जो डिफाइनिंग फीचर है। डिफाइनिंग याद रखो, डिफाइनिंग फीचर कौन से कौन से पढ़े अभी तक हमने, हमने दो पढ़े फंडामेंटल, कौन से कौन से, ग्रोथ रिप्रोडक्शन, दो पढ़े डिफाइनिंग, मेटाबॉलिज्म और सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन। आपने देखा होगा नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट है, फॉर एग्जाम्पल मोबाइल है आपका, उसमें सेल्स थोड़ी है, ठीक है, सेल मतलब बॉडी वाले सेल्स, ठीक है, तो उस सेल से हुआ बना हुआ नहीं होता, तो इसलिए उसे जो है सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन क्या है, ये एक डिफाइनिंग फीचर है। तो उसके बाद हम आते हैं कॉन्शियसनेस पे, most obvious and technically complicated feature, याद रखना ये वर्ड, ठीक है, ये वर्ड याद कर लेना, ऑब्वियस एंड टेक्निकली कॉम्प्लिकेटेड, ठीक है। क्यों मैं बता रहा हूँ याद करना, क्योंकि ये लाइन उठ के आएगी कि ऐसा कौन सा फीचर है जो ऑब्वियस भी है और टेक्निकली कॉम्प्लिकेटेड भी है, तो आपको आंसर मार्क करना पड़ेगा इस केस में कॉन्शियसनेस। कॉन्शियस मतलब आप अपने सराउंडिंग के बारे में अवेयर कितना है, ठीक है, क्या चल रहा है आपके, आप कैसे रेस्पॉन्ड करते हैं, ability to sense the environment and respond to the environmental stimuli which could be physical, chemical, biological, ठीक है। हम एनवायरनमेंट को सेंस करते हैं और रेस्पॉन्ड करते हैं। रेस्पॉन्स जो है बायोलॉजिकल हो सकता है, केमिकल हो सकता है, फिजिकल हो सकता है, ठीक है। हर कोई रेस्पॉन्ड करता है, ये प्रोकैरियोट से लेके यूकैरियोट्स हर कोई रेस्पॉन्स करेगा, ठीक है। फोटो पीरियड अगर अफेक्ट कर रहा है सीजनल पीरियड को, वो भी एक रेस्पॉन्स है, ठीक है। प्लांट्स भी रेस्पॉन्ड करते हैं, लेकिन ह्यूमन बींग्स अकेला ऐसा है, human being is the only organism who is aware of himself. हम खुद के बारे में अवेयर है कि हमें क्या करना है, हमें कुछ क्या करना है, हम हमारा इतना ब्रेन डेवलप्ड है, हम जो है इतना डेवलप ब्रेन लेके ब्रेन हमने डेवलप किया है कि हमें पता है कि हमारे लिए क्या ठीक है क्या नहीं, हम खुद के बारे में अवेयर है, we are aware of he is aware of himself, aware of himself and has self conscious. Consciousness मतलब क्या, सराउंडिंग के बारे में अवेयर है, ठीक है, कि हाँ ये अगर हो गया तो हम ऐसे रिस्पॉन्ड करेंगे। अगर कुत्ता, ठीक है, मतलब सॉरी <laughs> मतलब डॉगी जो है, ठीक है, अगर डॉगी जो है वो किसी बिल्ली के पीछे भाग रहा है तो वो एक रेस्पॉन्स है जो कॉन्शियसनेस के वजह से हो रहा है, लेकिन सेल्फ कॉन्शियसनेस नहीं है। सेल्फ कॉन्शियसनेस हमारे पास है जो सोच समझ के हम लोग डिसीजन ले सकते हैं, ठीक है। Consciousness therefore become defining feature of organisms. समझ गया? अभी तक हमने दो फंडामेंटल पढ़े, ग्रोथ रिप्रोडक्शन, तीन पढ़ ले हमने डिफाइनिंग, कौन से कौन से, मेटाबॉलिज्म, सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन, कॉन्शियसनेस। याद कर लेना, याद कर लेना कि सेल्फ कॉन्शियसनेस डिफाइनिंग नहीं है, ऑप्शन में सेल्फ कॉन्शियसनेस रहेगा, कॉन्शियसनेस रहेगा, और आपको मार्क करना है consciousness for defining. Self consciousness सिर्फ ह्यूमन बींग्स दिखाते, सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स नहीं दिखाते। ये पार्ट जैसे बात की कि उन पेशेंट्स का क्या जो कोमा, कोमा में होते हैं, उनका जो ब्रेन है वो डेड है, लेकिन फिर भी जो है उनका बॉडी चल रही है, उनके हार्ट और लंग्स जो है मशीन के द्वारा चलाए जा रहे हैं। उसके ये पार्ट में आते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट, जो टिश्यूज में प्रॉपर्टीज होती है वो कॉन्स्टिट्यूएंट सेल की वजह से अराइज होती है। मतलब जो सेल्स होते हैं, समझो ये ए सेल है, ये बी सेल है, इनका प्रॉपर्टी अलग अलग है, लेकिन जब ये अरेंज होते दोनों मिल जाते हैं और एक फंक्शन परफॉर्म करते हैं, उसे हम कहते हैं टिश्यू। और जब टिश्यूज जो है उनकी प्रॉपर्टीज अलग होती है as compare to constituent cell, लेकिन वो अरेंज कैसे होती है, वो जन्म कैसे लेती है, वो जन्म लेती है interactions among the constituent cells. जो कॉन्स्टिट्यूएंट सेल के बीच में इंटरेक्शन हो रहा है कंटिन्यूअसली, उसके वजह से प्रॉपर्टीज नई नई टिश्यू में आती जा रही है। वैसे ही जो मॉलिक्यूलर ऑर्गेनेल्स है उनमें जब इंटरेक्शन होगा तब सेलुलर ऑर्गेनेल्स का फंक्शन बनेगा। प्रॉपर्टीज जो cellular organelles are not present in the molecular constituents. मतलब एक मॉलिक्यूल बन बन के एक सेल बनता है, सेलुलर ऑर्गेनेल बनती है, तो वो प्रॉपर्टीज उसमें प्रेजेंट नहीं होती, लेकिन इंटरेक्शन की वजह से प्रॉपर्टीज आ जाती है, ठीक है, ये याद कर लेना, ठीक है। तो ये सब ये सब चीजें आप ऐसे पढ़ सकते हो, ठीक है। सेल्फ रेगुलेटिंग है, सेल्फ रेप्लिकेटिंग है, इवॉल्व हो रहे हैं हम लोग, हमारे पास सिस्टम्स इंटरेक्टिव है, एक्सटर्नल स्टिमुलाई को रेप्लिकेट स्टिमुलाई को हम रिस्पॉन्ड कर पा रहे हैं। बायोलॉजी क्या है, जो लाइफ की स्टोरी है, बायो मतलब लाइफ, जो लाइफ की स्टोरी है पृथ्वी पे उसे कहेंगे बायोलॉजी, ठीक है। जो स्टोरी ऑफ इवोल्यूशन है उसे कहेंगे बायोलॉजी। और हम लोग सबसे जो पहले ऑर्गेनिजम्स होके गए, प्रेजेंट, पास्ट और जो आएंगे फ्यूचर, हम सब एक दूसरे लिंक है, ठीक है। लेकिन कुछ हमारे पास minute but to varying degrees, कुछ डिफरेंस भी होते हैं। अब आते हैं इस पे, इसमें आपको याद रखना one point total number of species. अभी तक जो स्पीसीज डिस्क्राइब हुए, अभी तक जो स्पीसीज डिस्क्राइब हुए टोटल, मतलब हमने एक कोई ऑर्गेनिज्म ढूंढा, उसको नाम दिया, डिस्क्राइब किया, वो संख्या है 1.7 से लेके 1.8 मिलियन, 17 से 18 लाख। मिलियन टर्म याद रखना, एक मिलियन होता है 10 लाख के करीब, ठीक है। इसको हम कहेंगे बायोडाइवर्सिटी और the number of types of organisms present on earth. Biodiversity यानी क्या, बायो मतलब लाइफ, सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स की डाइवर्सिटी को हम कहेंगे, डाइवर्सिटी मतलब पूरा क्लास, पूरा सारी चीजें मिला के उसे हम कहेंगे बायो की डाइवर्सिटी, लाइफ की डाइवर्सिटी। तो उसे हम कहेंगे कित, कितनी है वो, 1.7 से 1.8 मिलियन, 17 से 18 लाख, ठीक है, इतना बायोडाइवर्सिटी है, मतलब इतने नंबर ऑफ स्पीसीज अभी तक डिस्क्राइब किए गए हैं। तो इसमें आपको कुछ नहीं मिलेगा इस पैराग्राफ में, इस पैराग्राफ में आपको मिलेगा। अब पहले हम लोग क्या करेंगे, हमें एक नया ऑर्गेनिज्म मिला, फॉर एग्जांपल हमें ए एन ए ए नया ऑर्गेनिज्म हमें कहीं से मिल गया, ठीक है। तो हम पहले इसको कैरेक्टर का, इसके कैरेक्टर ढूंढेंगे, कैरेक्टराइज करेंगे, कैरेक्टराइज करेंगे, फिर इसको हम लोग आइडेंटिफाई करेंगे, फिर इसको हम लोग नाम देंगे, नाम देने को कहेंगे नॉमेनक्लेचर, ठीक है, नाम देते उसे कहेंगे नॉमेनक्लेचर, और फिर उसे हम लोग क्लासिफाई करेंगे अलग अलग ग्रुप्स में, ठीक है। तो ये सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स है, इसे हम नाम देते हैं सी आई एन सी, किंक। याद रखो ये ट्रिक है, कैरेक्टराइजेशन, आइडेंटिफिकेशन, नॉमेनक्लेचर, क्लासिफिकेशन, ठीक है। पहले कैरेक्टर ढूंढे, क्लासीफाई लास्ट में करते कोई भी, ठीक है। किंक याद रखो, kink, C I N C, C I N C, C I N C, characterization, identification, nomenclature, classification, ये सब दिया हुआ है यहाँ पे कैसे क्लासीफाई करते हैं। उसके बाद ICBN, international code for botanical nomenclature, international word याद रखो, ऑप्शन में इंडियन दिया होगा, इंडियन नहीं है, पूरे जग, दुनिया के लिए, जग, जग के लिए सब एक ही है। International code for botanical, botanical नाम से समझ में आ रहा है प्लांट्स के लिए, जूलॉजिकल नाम से समझ आ रहा है एनिमल्स के लिए। आईसीबीएन मतलब international code for botanical nomenclature, ICZN मतलब जूलॉजिकल नॉमेनक्लेचर। ऑप्शन में आपको कंफ्यूज करने के लिए आई सी एन बी दे सकता है, ठीक है। अगर लास्ट में बी आ गया, लास्ट में बी आ रहा है तो उसका फुल फॉर्म होता है international code for nomenclature of bacteria, ठीक है। बोटेनिकल के लिए बीच में आता है बी, आई सी बी एन, तो याद रखना ये आपको डिस्टर्ब कर सकता है, कंफ्यूज कर सकता है। फिर दो हमने, हमें एक सिक्सटी मिली जिसका नाम था बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर, पता होगा बाइनो मतलब दो, नॉमेनक्लेचर मतलब दो वर्ड का कोई नाम, दो वर्ड का नाम, ठीक है। तो उसमें कितने वर्ड होंगे, टू कंपोनेंट्स होंगे, ऑप्शन में देगा टू थ्री फोर, खत्म, आपको टू ऑप्शन मिल गया क्योंकि नाम ही बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर। अगर ट्राइनोमियल पूछ ले, नाम से समझ में आ रहा है थ्री, इसमें एक होगा जेनेरिक नेम, एक होगा स्पेसिफिक, स्पेसिफिक एपिथेट। याद रखो पहला कंपोनेंट जो होगा जेनेरिक नेम, दूसरा होगा स्पेसिफिक एपिथेट। इस टेक्निक को दिया था कैरोलस लीनियस, इसके आने की पॉसिबिलिटी ट्वेंटी ट्वेंटी वन में, ठीक है। स्टेटमेंट आ जाएगा सीधा, which of the following binomial nomenclature is given by which of the following scientist, option में रहेगा मेयर, लीनियस, तो आपको लीनियस मार्क करना है। उसके बाद ये यहाँ पे एग्जांपल दिया हुआ है कैसे उन्होंने मैंजीफेरा इंडिका को नाम दिया, ठीक है, मैंगो। अब आते हैं अगले पॉइंट्स पे। फर्स्ट पॉइंट क्या है, जो वर्ड्स होते हैं, जो नेम्स होते हैं, हम लैटिन लैंग्वेज से डिराइव करते हैं। लैटिन, लैटिन एक डेड लैंग्वेज है। क्या लैंग्वेज है? डेड, मतलब उसके कोई इतना यूज नहीं है, तो वहां से हम डिराइव करते हैं और लिखते वक्त हम लोग इटैलिक्स में लिखते हैं, ठीक है, इटैलिक्स में लिखते हैं, मुझे नहीं आता लिखना है, आप लिख सकते हो इटैलिक्स में। और लैटिनाइज और derive from Latin language irrespective of origin, कहां से भी हो, इंडिया से, इंडिया का वो प्लांट हो चाहे वो किसी का भी हो, उसका साइंटिफिक नेम, बायोलॉजिकल नेम जो है लैटिन में ही होगा। <clears throat> फर्स्ट वर्ड जो होगा वो जीनस बताएगा, जीनस। सेकंड वर्ड जो होगा वो स्पेसिफिक एपिथेट बताता जीएस, ठीक है। उसके बाद बोथ द वर्ड्स जो होंगे हैंड रिटन, अगर हमने हाथ से लिखे, फॉर एग्जांपल मैं मैंजीफेरा लिख रहा हूँ, M I N M A N G I F E R A, और हमने हाथ से लिखा है पेपर पे, ठीक है, तो मैं इसको अंडरलाइन करूंगा सेपरेटली, ऐसे अंडरलाइन कर लूंगा उसको, ठीक है, सेपरेटली अंडरलाइन। ये वर्ड बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
ऐसे नहीं कि मैंजीफेरा लिख लिया, ठीक है, और ऊपर इंडिका लिख लिया और मैंने एक ही अंडरलाइन कर लिया, नहीं, सेपरेट अंडरलाइन करना है, सेपरेटली मतलब एक इसको एक इसको। ये क्वेश्चन आया ना, मैं बहुत दिन गलती कर देंगे, इसको याद रखना, ठीक है। The first word denoting the genus starts with capital letter, जो एम है ये कैपिटल लेटर होगा, और जो आई है ये स्मॉल लेटर होगा। एग्जाम्पल दिया हुआ है, यही क्वेश्चन आएगा, ठीक है, ये क्वेश्चन आएगा। इसके बाद साइंटिस्ट का नाम लिखते हैं एब्रीवेटेड फॉर्म में, किसके फॉर्म में, एब्रीवेटेड, फुल फॉर्म में नहीं, ऑप्शन में लगा फुल फॉर्म आंसर करना है abbreviated form. Example L I N N, L I N N मतलब लिनियस, ठीक है, क्योंकि इसको फर्स्ट टाइम डिस्क्राइब किया था मैंगो को लिनियस ने। अब होता है क्लासिफिकेशन, फटाफट आप क्लासिफिकेशन मैंने बता दिया आपको, इसमें जो आपको पढ़ना है आप पढ़ लीजिए जल्दी से, इसमें कुछ नहीं है इतना इंपॉर्टेंट, आपको क्लासीफाई करना है बस खत्म। इसके बाद ये एक इंपॉर्टेंट लाइन है, hence based on characteristics all living organisms can classified into different taxa. हम लिविंग ऑर्गेनिजम्स को डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप्स में टैक्सा में क्लासीफाई कर सकते हैं। The process of classification is taxonomy, उस प्रोसेस को हम नाम देंगे टैक्सोनॉमी। जो, जो प्रोसेस हम on the basis of characteristics अलग अलग रखेंगे ऑर्गेनिजम्स को, उस प्रोसेस को नाम देंगे टैक्सोनॉमी। ये किस पे बेसिस है? इसका बेसिस है एक्सटर्नल एंड इंटरनल स्ट्रक्चर, बाहर का अंदर का structure, structure of cell, cell का structure, development process and ecological information. Ecology में मतलब उसका इकोलॉजिकल क्या रोल है वो इंफॉर्मेशन मायने रखती है, ठीक है। और ये सारे मिला के क्या बनाता है, मॉडर्न टैक्सोनॉमिक स्टडीज का बेसिस, ठीक है। यहाँ पे जो सीक्वेंस दिया हुआ है ये गलत है, सीक्वेंस नहीं है, हमने सिर्फ बताया है, तो बहुत बच्चे यही आंसर करके आ जाएंगे। तो यहाँ पे क्लासिफिकेशन लास्ट में आएगा, नॉमेनक्लेचर से पहले आएगा, ठीक है। तो ये सारी चीजें इसमें कुछ नहीं पढ़ना है, रीडिंग मार लीजिए, लेकिन इंपॉर्टेंट पॉइंट नहीं है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। सिस्टमेटिक्स वर्ड दिया किसने था? लीनियस ने दिया था। सिस्टमेटिक वर्ड दिया किसने था? लीनियस ने दिया था। कब दिया था? उनकी एक बुक पब्लिश हुई थी जिसका नाम था सिस्टमा नेचुरे, ठीक है। लीनियस ने ये वर्ड दिया था systematics, the branch of study with refer to systematics, ठीक है। क्या होता है ये? डिफरेंट काइंड्स ऑफ ऑर्गेनिजम्स को हम स्टडी करते हैं, diversity but relationship among them, मतलब उनका हम लोग इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप देखते हैं, ठीक है। उसके साथ साथ दिया हुआ है take into account evolutionary relationships, ठीक है। तो ये वर्ड फर्स्ट टाइम यूज किया था लीनियस ने उनके बुक में जिसका नाम था सिस्टमा नेचुरे। ये बुक का नाम पूछा जा सकता है 2021 के लिए, एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है। मुझे लग रहा है कि लीनियस पे क्वेश्चन जरूर से आएगा। टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज पता होगा आपको, एक टैक्सोन होता है, एक ग्रुप होता है, ठीक है, रैंक होता है, वो सारे रैंक एक स्टेज पे मिला के बनाते हैं टैक्सोनॉमिक हायरार्की, ठीक है। All categories together constitute taxonomic hierarchy, सारे कैटेगरी मिला के एक टैक्सोनॉमिक जो है हायरार्की बनाएंगे, याद कर लेना, ठीक है। क्या होता है टैक्सोन? बेसिक यूनिट है ये, क्या है? Basic unit. उसके बाद हम देखते हैं टैक्सोनॉमिक में इसमें क्या क्या दिया है इंपॉर्टेंट। इसमें दिया है कि ये सारी चीजें कुछ पढ़नी नहीं है। इसमें क्या दिया है, इसमें दिया है आपका जो ऑर्डर रहता है, आपको ऑर्डर तो पता ही होगा, स्पीसीज से लेके किंगडम तक, आगे हम डिस्कस करेंगे। तो <clears throat> ये आपको ऑर्डर पढ़ना है। स्पीसीज पहले आता है, सबसे बेसिक, सबसे बेसिक है, ठीक है, याद रखना, बेसिक यूनिट ऑफ क्लासिफिकेशन। तो याद कर लेना इसे, ये भूलना नहीं कि बेसिक कौन सा है, स्पीसीज है, यही भूल गए तो सारा गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें सबसे ज्यादा फंडामेंटल सिमिलरिटी सबसे ज्यादा स्पीसीज में होंगे। एग्जांपल दिए हुए याद कर लेना, Mangifera indica, mango, Solanum tuberosum, potato, Panthera leo, lion, ठीक है। और, और क्या हमारे पास और क्या है इसमें आपको मिलेगा, सोलेनम के और वैरायटीज भी है, सोलेनम का मतलब और स्पीसीज जो है स्पेसिफिक एपिथेट्स भी है, तो आप उसको नाइग्रम जो है आप लिख लीजिए, नाइग्रम का इंपॉर्टेंट है, ये मॉर्फोलॉजी चैप्टर में दिया हुआ है, लेकिन वो भी एकदम छुपा हुआ है मॉर्फो में भी, तो आपको इसको मार्क कर लो। सोलेनम नाइग्रम होता है मकोई, क्या होता है, M A K O I I, M A K O I sorry. And Melongena दिया हुआ है आगे जो होता है ब्रिंजल, ठीक है। होमोसैपियंस पता ही आपको होगा, ह्यूमंस, ह्यूमंस का जीनस क्या है, होमो, और पूरा वर्ड क्या है, होमोसैपियंस, ठीक है। जीनस क्या है, फैमिली क्या है, जीनस क्या है, बहुत सारे स्पीसीज मिला के एक जीनस बढ़ा, जीनस बनाते हैं जिसमें फंडामेंटल सिमिलरिटीज कम होती है, ठीक है। लेकिन दो जीनस है उनमें आपस में जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो डिफरेंट होंगे, लेकिन जो स्पीसीज है उसके अंदर, उसके अंदर मोर कैरेक्टरिस्टिक्स वाले स्पीसीज होंगे। मतलब हम लोग टाइगर और लायन को एक ही जीनस में रखेंगे क्योंकि उनमें फंडामेंटल सिमिलरिटी ज्यादा है, ठीक है। लेकिन टाइगर का जो पैंथेरा है, जो टाइगर का जीनस है वो, और डॉग का जीनस कैनेडिया, ठीक है, जीनस बोल रहा हूँ, कैनिस, ठीक है, वो अलग अलग होगा। क्यों अलग अलग होगा? क्योंकि दोनों में डिफरेंसेस जो है एकदम कम है, डिफरेंस ज्यादा है, सिमिलरिटीज कम है। तो आपको याद रखना है कि एक जीनस के अंदर जो स्पीसीज है उनमें सिमिलरिटीज बहुत ज्यादा है, लेकिन दो जीनस के बीच में सिमिलरिटीज जो है कम है। याद कर लो, Solanum, lion, Panthera leo, pardus, pardus, pard, leopard, leopard, ठीक है, <laughs> लेपार्ड का आपको याद कर लेना है पार्डस, ठीक है। टाइगर का हो जाएगा टिग्रिस। ये सारी चीजें आप याद कर लो। ब्रिंजल टमाटो का समझ में आ गया, ब्रिंजल, सोलेनम, मेलोंजना, ठीक है। कैट का जो जीनस है, कैट का, कैट, उसका नाम है फेलिस, और डॉग्स का जो है वो है कैनिस, याद कर लो, फेलिस और कैनिस। फैमिली में आते हैं, बहुत सारे जनरा मिला के एक फैमिली बनाते हैं जिसमें और कम नंबर ऑफ सिमिलर कैरेक्टरिस्टिक्स होंगे। तो ये अभी आपको याद हो गया। तो इसके बाद ये पूरा आप याद कर लीजिए कितने कितने फेलिस कैट्स, फेलिडिया फैमिली आती है, उसमें कैनेडी है, डॉग की फैमिली है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फ्रॉम 21, 21 के लिए, सोलेनम पेटूनिया दतुरा, इसको हमने रखा है सोलेनेसी फैमिली में, इसको हम आगे पढ़ेंगे मॉर्फोलॉजी में, एक बार रिवाइज करेंगे वहां पे भी, लेकिन याद कर लो सोलेनम पेटूनिया दतुरा, ठीक है, एस पी डी, ठीक है। तो आप इसे याद कर सकते हो, ठीक है। उसका ऑर्डर पे आते हैं, ऑर्डर क्या है, बहुत सारे फैमिली मिला के एक ऑर्डर बनाते हैं, assemblage of family, aggregates of characters, assemblage of family, ठीक है, हो गया याद। कुछ नहीं, इसमें ये क्वेश्चन इस साल भी आया था, अगले साल भी आने की पॉसिबिलिटी है क्योंकि ये बहुत फेवरेट क्वेश्चन है।
Convolvulaceae and Solanaceae are included in the order Polemoniales, ठीक है। Convolvulaceae and Solanaceae are included in the order Polemoniales, ठीक है। ऑर्डर कार्निवोरा किसको किसको करता है? फिलिडे और कैनिडे, ठीक है। फिलिडे में क्या आता है? फिलिडे में कैट्स आते हैं और टाइगर आता है, टाइगर वाला जीनस मतलब पैंथरा आता है, ठीक है। कैनिडे में डॉग्स आते हैं। याद रखना फेलिस जो है उसमें सिर्फ फेलिस जीनस है जिसमें सिर्फ कैट्स आते हैं और पैंथरा में सिर्फ जो है टाइगर लायन आते हैं, टाइगर लायन लेपर्ड। लेकिन फेलिडी फैमिली है जिसमें फेलिस भी आता है और ये भी आता है, लेकिन कैनेडी अलग से डॉग्स का फैमिली है, डॉग्स का ही जीनस था। क्लास में आते हैं, क्लास में क्या दिया? मैमिलिया क्लास है। मैमिलिया क्लास में क्या क्या इंक्लूडेड है पता है आपको, डॉग कैट सब कुछ आ गया। मैमल्स, मैमल्स पता है जिनका मैमरी ग्लैंड्स हो उन्हें हम मैमल्स कहते हैं, ठीक है। फाइलम पता होगा आपको, बहुत सारे क्लास में लगे फाइलम बनाएंगे हम, इसको और डिटेल में पढ़ेंगे एनिमल किंगडम में, ठीक है। इसमें बहुत सारे फाइलम्स आते हैं हमारे पास एनिमल किंगडम में। प्लांट किंगडम में हमारे पास algae, bryophyte, pteridophyte, gymnosperms, angiosperms. Kingdom बहुत सारे फाइलम बना के एक किंगडम बनाते हैं। किंगडम के ऊपर किंगडम पांच किंगडम है जो आर एच विटेकर ने दिए, वो हम आगे पढ़ेंगे, आर एच विटेकर के पांच किंगडम, ठीक है। फिर आपको यहाँ पे ये पढ़ना है स्पीसीज क्या है, स्पीसीज से ऊपर जीनस, याद सबको हो जाता है यार याद, स्पीसीज से ऊपर जीनस, फैमिली, ऑर्डर, इन सब चीजों के लिए ट्रिक मत देखिए, इसके लिए आप जितना ज़्यादा एमसीक्यू करेंगे आपको याद हो जाएगा। बहुत सारे ट्रिक से भी आप कंफ्यूज हो जाओगे। फाइलम डिवीजन में ये स्पेशल क्यों है? क्योंकि प्लांट्स में हम फाइलम को डिवीजन करेंगे, खत्म। प्लांट्स में फाइलम को डिवीजन कहेंगे, फाइलम वर्ड हम मोस्टली एनिमल्स के लिए यूज करेंगे और प्लांट्स में डिवीजन वर्ड यूज करेंगे, ठीक है। किंगडम का हो गया, किंगडम से ऊपर भी आ गए डोमेन सिस्टम जो हम आगे वाले चैप्टर में पढ़ेंगे, ठीक है, जो कार्ल वूस ने दिया था। जैसे हम लोग स्पीसीज से किंगडम की ओर जाएंगे, नंबर ऑफ कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स घटते जाएंगे, देखा था हमने। As we go from the lower taxa from more are the characteristics, ठीक है, that's the member share. लेकिन हम जैसे जैसे higher the category, greater difficulty determining the relationship at the same level, क्योंकि नंबर ऑफ कॉमन सिमिलरिटीज जो है कम होते जा रहे हैं। अगर सिमिलरिटीज कम हो गए तो हम लोग उनके बीच में कुछ रिलेशन कैसे बता पाएंगे, ठीक है। अगर प्लांट और एनिमल सबसे हाईएस्ट कैटेगरी ढूंढ लो, ये प्लांटी है, किंगडम क्या है प्लांटी, एनिमल, उसमें सिमिलर फीचर्स बहुत कम है, एक, एक प्लांट है एक एनिमल है तो उसमें सिमिलर फीचर्स बहुत कम है, तो उनके बीच में हमें जो है रिलेशनशिप डिटरमाइन करने में बहुत टाइम लगेगा। यहाँ पे पढ़ लीजिए होमोसेपियंस, ये सारी चीज याद कर लीजिए। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो इसमें है याद करना सबको आपको, ये एनाकार्डेसिया 2021 के लिए ये भी एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है। 2021 फैमिली ऑफ मैंगो एनाकार्डेसिया, फैमिली के एंड में कभी भी एई आएगा, ठीक है, और ऑर्डर के एंड में कभी भी एल ई एस आएगा प्लांट के केस में। टैक्सोनॉमिकल एड्स ऐसे होते हैं जो हमें, अ, प्लांट स्टडी करने में और फ्यूचर यूज के लिए हम लोग यूज में लेते हैं, इसमें कुछ नहीं है। हर्बेरियम में क्या लिखा है? हर्बेरियम क्या है? स्टोर हाउस है, इसमें हम प्लांट स्पीसीमेंस को कलेक्ट करते हैं, उन्हें सुखाते हैं। एक ऐसा प्लांट स्पीसीमेन समझो फॉर एग्जाम्पल ये एक प्लांट है, ठीक है, इसे हम कहते हैं हर्बेरियम शीट। क्या कहते हैं? हर्बेरियम शीट, तो यहाँ पे हम प्लांट को रखते हैं, सुखाते हैं, प्रेस करते हैं, प्रिजर्व करते हैं, ठीक है। उसके बाद हम लोग उसको अरेंज करते हैं अकॉर्डिंग टू अ सिस्टम। ये सिस्टम मोस्टली होता है बेंथम एंड हुकर सिस्टम, तो उसको हम अरेंज करते हैं ताकि हमें ढूंढ पाए इजीली जब हमें यूज हो। यहाँ पे एक नीचे लेबल भी होता है, उस लेबल में क्या क्या होता है, उस लेबल में होता है families name, date and place of collection, कहाँ से कलेक्ट किया गया और कौन से प्लेस से कलेक्ट किया गया और किस डेट पे कलेक्ट किया गया। इंग्लिश नेम, इंग्लिश में उसे क्या, क्या कहा जाता है, लोकल में क्या कहा जाता है, बोटानिकल में क्या कहा जाता है, मतलब उसका साइंटिफिक नेम क्या है या फिर दिया नहीं है, जो भी है। उसका फैमिली का नाम क्या है, उसके कलेक्टर जिसने कलेक्ट किया, समझो मैंने कलेक्ट किया तो उसका मेरा नाम क्या है उस पर लिखा हुआ जाएगा लेबल पे। तो याद रखो लेबल पे क्या क्या लिखा जाता है, इसकी लिस्ट बनाओ, ठीक है। एक दो तीन चार, पहला ये, दूसरा ये, तीसरा ये, चौथा ये, पांचवा ये, छठा ये, ठीक है। तो ये लिस्ट बना लो कि हाँ ये सिक्स पॉइंट्स है जो लेबल पे लिखे जाते हैं। ऑप्शन में देगा क्लास का नाम, ऑर्डर का नाम क्या है, किंगडम का नाम कुछ नहीं है, ठीक है, सिर्फ इतना ही पॉइंट याद रखना है। Herbaria serve as a quick referral system, ये क्या है, क्विक रेफरल सिस्टम है जो हमें यूजफुल है डिटरमाइन करने में और हमें रेफर करने के लिए। बॉटनिकल गार्डन्स क्या है, जहाँ पे लिविंग प्लांट स्पेसिमेंट्स है, जहाँ पे लिविंग प्लांट के स्पेसिमेंट्स है जिसको हम रेफर कर सकते हैं, जिसको हम रेफर कर सकते हैं। इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, क्यू में, क्यू जो है इंग्लैंड में, यहाँ पे लार्जेस्ट बोटानिकल गार्डन है। उसके बाद इंडियन बोटानिकल गार्डन हावड़ा में है और नेशनल बोटानिकल गार्डन लखनऊ में है। इससे क्वेश्चन आएगा, आप 99% बच्चे गलत कर देंगे क्योंकि कंफ्यूजन होगा लखनऊ और हावड़ा में किसका क्या था, इंडियन किसका था, नेशनल किसका था। तो ट्रिक है हाई एलन, ठीक है, ये कोई लड़का है, बंदा है जिसका नाम है हाई एलन, ठीक है। तो हाई से first word hi, H I, hi से क्या आया, हावड़ा इंडियन, खत्म। और एल एन से एल एन, ठीक है, एल एन क्या है, एल से लखनऊ, एन से नेशनल, याद कर लो। म्यूजियम, यहाँ पे प्लांट्स एंड एनिमल्स होते हैं प्रिजर्व्ड, ठीक है, मरे हुए, ठीक है, जिसको हम एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स में सेटअप करते हैं, ठीक है। जो स्पेसिमेंट्स है हम उसे प्रिजर्वेटिव सॉल्यूशंस में डालते हैं जिसका नाम होता है फॉर्मेलिन। आगे पढ़ेंगे हम लोग 40% जो होता है ये कहते हैं फॉर्मेलिन। आगे पढ़ेंगे केमिस्ट्री में भी एक बार। प्लांट एंड एनिमल स्पीसीज में भी प्रिजर्व्ड एज ड्राई स्पेसिमेंट्स, ठीक है। इंसेक्ट को हम क्या करते हैं, इंसेक्ट बॉक्स में डाल के स्टफ कर देते हैं, किल करके पिन कर देते हैं। और जो बड़े बड़े एनिमल्स है और मैमल्स जैसे कि बर्ड्स, मैमल्स, उनके अंदर के हम सारे ऑर्गन्स निकाल लेते हैं और उन्हें स्टफ करके प्रिजर्व करते हैं। और म्यूजियम्स में स्केलेटन्स भी होते हैं, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आने की पॉसिबिलिटी है। बोलेगा कि which of the following statement is not correct और बताएगा कि स्केलेटन नहीं होता है, तो आपको मो मार्क करना है। पार्क में क्या होता है, आपने देखा होगा जूलॉजिकल पार्क, वहां पे सारे एनिमल्स रखे हुए होते हैं, ठीक है। की क्या होती है, की मतलब एक टूल है that is used for identification of plant animals. Plant animals को आइडेंटिफाई करने के लिए काम आता है। ये किसके ऊपर बेस होती है, सिमिलरिटीज और डिसिमिलरिटी। फॉर एग्जांपल दो कैरेक्टरिस्टिक्स है, ठीक है, तो दो कैरेक्टरिस्टिक्स के बेसिस पे अब ये प्लांट है किससे मैच करता है, अगर ये एक इससे मैच करता है तो इसको हम लोग रिजेक्ट कर देंगे, ठीक है, रिजेक्ट कर देंगे। तो इससे होता है वन का एक्सेप्टेंस होता है एंड वन का होता है रिजेक्टेंस, ठीक है। तो keys are based on contrasting characters generally in a pair called couplet, ठीक है। जो ये कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर्स है, मतलब समझो ये टॉल या ये शॉर्ट, ठीक है, तो हमको समझ में आया कि ये जो है ये टॉल बन रहा है तो ये शॉर्ट को हम रिजेक्ट कर दिए। तो ये जो कॉन्ट्रास्टिंग पेयर्स है, कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर्स, इसे हम कहेंगे कपलेट। क्या कहेंगे? कपलेट। कपल मतलब क्या? दो, दो कपलेट, ठीक है। और जो ईच स्टेटमेंट है की में उसे हम कहेंगे लीड। कंफ्यूज नहीं होना, ईच स्टेटमेंट को कहेंगे हम लोग लीड। उसके बाद हमारे पास क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जो कीज होते हैं ये जनरली एनालिटिकल, याद रखना जनरली, नॉट ऑलवेज, यहाँ पे कंफ्यूज कर देगा और यहाँ पे आपकी गलती होने की पॉसिबिलिटी है, not always, generally. Flora manuals, monographs and catalogues में क्या क्या आता है? फ्लोरा मैनुअल्स कैटलॉग में, फ्लोरा में क्या है? फ्लोरा में actual account of habitat and distribution of plants in a given area है कि एक्चुअली प्लांट्स, ये फ्लोरा, फ्लोरा आपसे नाम से समझ में आ रहा है, फ्लोरा मतलब क्या? फ्लोरा मतलब प्लांट के लिए होगा, फ्लोरा मतलब प्लांट्स के लिए होगा। और एक एरिया में जो प्लांट्स मिल रहे हैं उसका हैबिटेट क्या है, डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, हैबिटेट एंड डिस्ट्रीब्यूशन को देखने के लिए हम लोग प्लांट्स का, प्लांट्स का फ्लोरा का इस्तेमाल करते हैं। फ्लोरा जो है हमें इंडेक्स प्रोवाइड करता है जो plant species found in a given area. एक एरिया समझो मैं दिल्ली का दिल्ली में देख रहा हूँ, दिल्ली में मैं देख रहा हूँ कि कौन से कौन से प्लांट्स मिलते हैं, ठीक है, तो मैं फ्लोरा को रेफर करूंगा, ठीक है, ये मुझे एक इंडेक्स प्रोवाइड कर देगा। वर्ड अगर इंडेक्स आ गया और प्लांट स्पीसीज आ गया तो फ्लोरा मार्क कर दो। मैनुअल क्या करेगा? मैनुअल भी एक एरिया में ही काम करेगा लेकिन वो सारे स्पीसीज का होगा। आइडेंटिफिकेशन ऑफ ऑल स्पीसीज, किसके लिए? आइडेंटिफिकेशन ऑफ ऑल स्पीसीज, सारे स्पीसीज का आइडेंटिफिकेशन, सिर्फ प्लांट्स के लिए नहीं। बहुत बच्चे गलती कर देते हैं, फ्लोरा सिर्फ प्लांट्स के लिए है और ये सारे स्पीसीज के लिए है, तो इसको भी आपको याद रखना है। और मोनोग्राफ जो है, नाम से समझ में आया, मोनो, मोनो मतलब सिंगल, एक टैक्सॉन पे जो इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है उसे कहते हैं मोनोग्राफ।